इस दमकते हुए सोने पर खून के दाग हैं। रईसों के सबसे शानदार गहनों में लगने वाली इस बेशकीमती धातु के लिए लोग मारे जाते हैं। अफ्रीकी देश Democratic Republic of Congo DRC के पास दुनिया का सबसे शुद्ध सोना है। लेकिन जानकार कहते हैं कि कमोबेश सारा सोना अवैध ढंग से देश के बाहर भेज दिया जाता है। इसके चलते हथियारबंद समूह सक्रिय हैं और मानवाधिकारों का हनन होता है। शुरुआत होती है यहाँ से 40 डिग्री सेल्सियस तक तपी रहने वाली दमघोटू गर्म सुरंगों से। युवा चट्टानों से सोना खुरसते हैं। कमाई बस इतनी सी है कि ज़िंदा रह सकें। ये आदमी अपनी पहचान छिपाए रखना चाहता है।
काम पर जाते हुए बस ऊपर वाले से दुआ करते हैं, क्योंकि हमें तो ये मौत की सज़ा जैसी लगती है।
अक्सर खदानें ढह जाती हैं। छह साल पहले बीस से ज़्यादा लोग ज़िंदा दफन हो गए थे।
Mulikuwa ba, ba, bandugu yangu kulikuwa venye tulitoshaka batatu bandugu yangu na wengine balibakiaka mule mpaka leo beko mule mule.
मैं अपने तीन भाइयों और दूसरे मजदूरों के साथ वहाँ था। सब के सब खदान के भीतर फंस गए थे। अब भी उनकी लाशें अंदर पड़ी हैं। बहुत दुख हुआ मुझे, बहुत ज़्यादा।
Ilinipa huzuni, itanipa huzuni sana ina inaangukia mutu, lakini haitanipa huzuni sana juu ni maisha ni kutafuta.
लेकिन आखिर कब तक दुखी रहता? मुझे रोजी रोटी कमानी है।
और तो और इस खदान पर एक हथियारबंद गुट का कब्जा है, Mai-Mai Yakutumba. संयुक्त राष्ट्र की रिपोर्ट में यह पता चला है, ये विद्रोही हर मजदूर से बतौर टैक्स पैसे ऐंठते हैं।
मुझे लोहे की रॉड से पीटा गया क्योंकि मैं उन्हें टैक्स नहीं दे पाया था। फिर मुझे कीचड़ से भरे गड्ढे में डाल दिया। वहाँ मैं भूखा प्यासा कई दिनों तक पड़ा रहा। वहाँ छह लोग और कैद थे।
वे बताते हैं कि उनका वज़न 10 किलो गिर गया। दूसरे मजदूरों की भी यही कहानी है। वे बताते हैं कि माई माई के लोग उनके आसपास ही रहते हैं। अब भी वो पहाड़ में कहीं छिपे होंगे क्योंकि उन्हें पता चल गया कि हम आ रहे हैं। इस खदान पर पत्रकार पहली बार पहुँचे हैं। Mai-Mai Yakutumba और स्थानीय प्रशासन के अधिकारियों ने हमें इंटरव्यू देने से मना कर दिया। सबको पता है कि स्थानीय प्रशासन विद्रोहियों से मिला हुआ है। सबके बीच पैसा बंटता है। माई माई विद्रोही एक जातीय समूह के सफाई पर तुले हैं, जिसे वे अपना खास दुश्मन मानते हैं। उनका दावा है कि बान्या मुलेंगे समुदाय डीआरसी का नहीं है। वे उनके गाँव जला देते हैं, बलात्कार करते हैं और दर्जनों लोगों को मार डालते हैं। एस्थर नंदुहुरा इन हमलों में किसी तरह बच गई थीं।
Pale tulikuwa wakatukutana pale kwenye tulikuwa tunajificha, wakaua watu tatu, wagarso tatu, kisha na bamukwe yangu naye wakamuua, na mamukwe yangu naye akaumia.
हम लोगों ने जहाँ पनाह ले रखी थी, उन लोगों ने वहीं पर हमला बोल दिया। तीन लोगों को मार डाला, मेरे ससुर को मार दिया और मेरी सास को घायल कर दिया।
वो बताती हैं कि दोनों 80 साल के ऊपर के थे। भूखे प्यासे उन्हें और उनके परिवार को पैदल चलने पर मजबूर किया गया। उनके पति को ले गए, तब से एस्थर ने अपने पति को नहीं देखा है। बाद में पता चला कि उन्हें भी मार डाला। दर्जनों लोग मारे गए, सैकड़ों विस्थापित हुए। अब एस्थर सुरक्षित हैं, एक दोस्त के घर में पनाह लिए हुए हैं। खदानों पर विद्रोहियों के कब्जे का मतलब है सोने पर टकराव, लेकिन ये कारोबारी इससे विचलित नहीं। जल्द ही वो देश में पहली गोल्ड रिफाइनरी लगाने वाले हैं। यूरोप और अमेरिका को सोना निर्यात करेंगे।
At the moment, we discussing a lot with the government.
फ़िलहाल सरकार से हमारी बातचीत चल रही है।
They will check all artisans who are coming to work here.
वो देखेगी कि कौन कारीगर यहाँ काम करने आ सकता है।
They will, they will try and trace how it's going on, and maybe it will help.
वो सारे कामकाज पर नज़र रखेगी। उम्मीद है उससे मदद भी मिलेगी।
I hope uh, it will help.
लेकिन सोना असली है या नकली, ये तय करना मुश्किल है। कारोबारियों ने बताया कि सोने के असली ठिकाने को छिपाने के लिए वे नकली ट्रेसिंग सर्टिफिकेट बनवाते हैं। एस्थर नंदुहुरा सोने के खूनी व्यापार को बंद करने की अपील ही कर सकती हैं।
Lakini mi nasikia banauzaka ile dhahabu kubazungu kisha wakawapatia franka ya kuuza ile vyombo.
मैंने सुना है कि माई माई हथियार खरीदने के लिए गोरे लोगों को सोना बेचते हैं। मैं उन गोरे लोगों को बताना चाहती हूँ कि उनसे सोना खरीदना बंद करें, फिर वे ना हथियार खरीदेंगे और ना हमें मार पाएँगे।
Mi naweza waambia baache kuwauzia juu basipate franka ya kuuza ile vyombo vya kuua watu.
एस्थर के लिए बात सीधी सी है, जब तक सोने की खुदाई से हथियारबंद गुट मुनाफा कमाते रहेंगे, वे लोगों को मारने के लिए नकदी भी पाते रहेंगे।